हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस, आज हम बताने वाले हैं बनने वाली म्यूनी, जिसको हम मेयो भी कहते हैं कहीं कहीं। और गाइस, ये हम किस ऐसे इंग्रेडिएंट से बनाए बनाना बताएंगे जो कि होता सबके घर में है मगर बनाता नहीं है कोई। वो है हमारा दूध की मलाई। आज हम दूध की मलाई से बनाएंगे mayonnaise. तो चलिए देखते हैं कि हमने ये कैसे बनाई है। तो बनाना शुरू करते हैं। ये देखिए गाइस, सबके घर में होता है कि कैसे हम बनाते हैं। ये इंग्रेडिएंट है कुछ, वो आप देख सकते हैं। ये एक कटोरी हमारी मलाई है जो कि फुल फैट है, पूरी मलाई है। और ये हाफ कटोरी दूध, ये हमने हाफ कटोरी विनेगर ले रखा है, ये दो स्पून चीनी, उसके बाद में ये स्वाद अनुसार नमक। ये हम ग्राइंडर में डाल रहे हैं अपनी फुल फैट क्रीम। ये घर की क्रीम है, कोई मार्केट से लाने की ज़रूरत नहीं, हमारे घर पर जो होती है बस उसी का इस्तेमाल करेंगे। ये हमने दूध, जो हमने हाफ कटोरी दूध लिया था वो हम ऐड करेंगे। ये विनेगर जो कि हम इसमें ऐड करेंगे। अब इसमें ये हम एक स्पून चीनी ऐड करेंगे। इसमें अब हम स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे। गाइस, चीनी हमने दो स्पून ली थी बट उसमें से हमने सिर्फ एक स्पून डाली हुई है। अब इसको हम चर्न कर लेंगे, चालू बंद चालू बंद करके इसको हम फेंटेंगे। ये देखिए गाइस, जो हमारी मलाई है वो फिट चुकी है। तो ये बिल्कुल जो mayonnaise की तरह है टेक्सचर आ चुका है। आप देख रहे होंगे इसमें स्पून से गिराने पर गिरता नहीं है, हमारे सारे स्पून में लगा हुआ है। तो ये हमारी mayonnaise बनकर रेडी हो चुकी है। तो गाइस चलिए हम इसको सर्व करते हैं। ये देखिए गाइस, हम इसको सर्व करने जा रहे हैं।
तो आप देख सकते हैं इसका कितना क्रीमी टेक्सचर है, बिल्कुल फैल नहीं रहा है, बिल्कुल भी ख़राब नहीं हो रहा है। मगर गाइस याद रखें ये बात कि हमने जिस हिसाब से कट वो बताया हुआ है, फुल फैट क्रीम और उसके बाद में दूध, उसी हिसाब से लें। और ये सारा सामान बिल्कुल चिल्ड होना चाहिए, बिल्कुल ठंडा। उसके बाद में इसे हम चर्न करेंगे। और गाइस जो विनेगर होता है वो विनेगर हमारा प्रिजर्वेटिव का काम करता है, जो कि हम mayonnaise को काफ़ी टाइम तक रख कर खा सकते हैं। तो ये देख सकते हैं आप गाइस, हमारी mayonnaise कितनी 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 अच्छी लग रही है, एकदम यम्मी एंड टेस्टी। और इस इसमें तो आप हमें बताने की ज़रूरत नहीं कि कितना टेस्टी स्वाद आएगा।